jadui bam ka ghr. Mumbai शहर में एक Shankar नाम का आदमी रहता था। Shankar बहुत ही गरीब था और उसकी एक छोटी सी दुकान थी। उसकी दुकान में बच्चों के खाने पीने की चीजें थी, जिससे उसकी दुकान के अंदर छोटे-छोटे बच्चे आया करते थे। इससे वो ज्यादा कुछ तो कमा नहीं पाता था, लेकिन अपने गुजारे लायक कर लेता था। ऐसे ही धीरे-धीरे उसके दिन बीत रहे थे और वो अपना गुजारा कर रहा था। वहीं दूसरी तरफ Shankar का एक दोस्त भी था जिसका नाम Manav था। Manav की एक बहुत बड़ी पटाखों की दुकान थी और वो बहुत अमीर भी था। उसके पास किसी चीज की कोई कमी नहीं थी। Manav अपनी दुकान के पटाखे शहर से खरीद कर लाता था। उसकी दुकान के अंदर बहुत तरीके के पटाखे थे, कोई छोटे, कोई बड़े, कोई तेज आवाज वाले, कोई रॉकेट तो कोई फुलझड़ी भी थे। उसके अतरंगी पटाखे बच्चों को बहुत ही भाते और बच्चे सारा दिन Manav की दुकान पर खरीदारी करते रहते थे। इसी की वजह से Shankar की दुकान में जल्दी से कोई नहीं आता था और उसको दुकान बंद करने की नौबत आ गई। एक दिन Shankar खाना खाते हुए अपनी बीवी Shakuntala से कहता है, अरे Shakuntala, अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमें आगे के दिन भूखे प्यासे गुजारने पड़ेंगे। अजी, अब हम क्या कर सकते हैं? भगवान अगर एक दरवाजा बंद करता है तो दूसरा दरवाजा खोलता भी तो है। क्या पता हमारे नसीब में कुछ और लिखा हो। अरे Shakuntala, नसीब तो आदमी के हाथ में होता है, वो अपना नसीब खुद बनाता है। लेकिन मुझे तो लगता है कि हमारे नसीब में ये गरीबी ही लिखी है और मैं इस गरीबी को कभी पलट नहीं सकता। अजी, आप अपने ऊपर भरोसा तो रखिए और ईमानदारी से अपने काम करिए, कुछ ना कुछ तो जरूर होगा। उसके बाद Shankar खाना खाकर अपनी दुकान में चला जाता है और दुकान में जाकर बैठता है और सोचता है, कुछ ही दिनों बाद दिवाली आने वाली है। अगर मैं थोड़ी मेहनत करूं और अपने हाथों के बम पटाखे बनाकर बेचूं तो शायद जल्दी ही कुछ अच्छी कमाई हो जाए। ये सोचकर Shankar शाम को जंगल जाकर जंगल से कुछ पेड़ की पत्तियां लेकर आता है और उन्हें सुखाकर उनके छोटे-छोटे बम पटाखे बनाता है, जिन्हें जलाने में आवाज तो तेज आती है लेकिन उनसे कोई नुकसान नहीं पहुंचता। अगले ही दिन वो उन बम पटाखों को अपनी दुकान में रखकर जोर-जोर से चिल्लाता हुआ कहता है, ले लो ले लो बम पटाखे ले लो, इन छोटे से बम में बहुत बड़ा धमाका होगा और ये बम तुम्हें नुकसान भी नहीं देंगे। ये छोटा सा पैकेट और बड़ा धमाका करने वाले बम पटाखे ले लो, आओ आओ जल्दी ले जाओ, फिर नहीं मिलेगा मौका खरीदने का।
Shankar की आवाज सुनकर वहां कुछ लोग इकट्ठे होने लगते हैं और Shankar के बम पटाखे लेने लगते हैं। धीरे धीरे उसकी दुकान में बहुत ज्यादा भीड़ हो जाती है और उसके बनाए हुए सभी बम पटाखे बिक जाते हैं और उसे तीन गुना मुनाफा होता है, क्योंकि ना तो उसे शहर जाकर महंगे बम पटाखे खरीद कर लाने की जरूरत पड़ी और ना ही शहर जाने का किराया लगाना पड़ा। उसने अपने ही तरीके से बिना कुछ पैसा लगाए कमा लिया और इस बात से वो बहुत खुश हुआ। ऐसे ही धीरे धीरे कुछ दिन निकल रहे थे। अब मानव की दुकान में कोई नहीं जा रहा था, इसीलिए एक दिन मानव Shankar के पास गया। अरे भाई Shankar, क्या हाल है तेरे? तू तो बहुत अच्छा कमा रहा है, आखिर तू बना कैसे लेता है इतने अच्छे बम पटाखे? तेरे बमों की तो पूरे गांव में चर्चा है भाई। कुछ नहीं भाई, मैं तो बस सूखी पत्तियों से लाकर इन बमों को तैयार कर लेता हूँ, जिनसे बहुत अच्छी आवाज भी आती है और लोगों को इनसे कोई नुकसान भी नहीं होता। हाँ भाई बिल्कुल ठीक है, कम रुपयों में ज्यादा कमा लेना। तेरी छोटी सी दुकान के आगे मेरी तो दुकान ही ठप पड़ गई। अरे भाई ऐसा क्यों सोच रहे हो, भगवान सबको अपने अपने नसीब का देता है। ये तो मेरा नसीब था जो मेरे हाथों का टैलेंट मुझे कमा कर दे रहा है। मानव Shankar की बात सुनकर गुस्से में आग बबूला होकर चला जाता है और रात भर सोचता है, एक काम करता हूँ, अपने महंगे बम पटाखों को सस्ते में रेट लगा देता हूँ, उसके बाद मेरे अतरंगी बम पटाखे गांव वाले जरूर लेंगे। अगले ही दिन मानव महंगे बम पटाखे बहुत सस्ते में लगा देता है। ये देखकर गांव के सभी लोग मानव की दुकान में चले जाते हैं और Shankar की दुकान फिर से धीमी पड़ जाती है। बेचारा Shankar मायूसी के साथ पूरे दिन एक रुपया भी बिना कमाए जब अपने घर जाता है तो अपनी बीवी Shakuntala से कहता है, आखिरकार गरीब के घर दो पल की खुशी भी ठीक से नहीं आ सकती। क्या हुआ जी, आप इतने उदास क्यों हो रहे हो? Shankar Shakuntala को मानव की दुकान में गिरे हुए रेट के बारे में बताता है, जिन्हें सुनकर Shakuntala को भी बड़ा बुरा लगता है। देखिए जी, आप चिंता मत कीजिए, भगवान हमारा साथ जरूर देगा, आप बस मेहनत करते जाइए। अगले दिन जब Shankar दोबारा जंगल में पेड़ की पत्तियां लेने जाता है तो वहां उसे एक बूढ़ी औरत दिखाई देती है जो जंगल में बेहोश पड़ी होती है। वो उसके पास जाता है और उसके मुंह पर कुछ पानी की बूंदें डालता है, जिससे उस औरत को होश आ जाता है। अरे बेटा, दो दो दिन से भूखी प्यासी इस जंगल में भटक रही थी, आज अचानक से चक्कर आ गए और मैं गिर पड़ी। क्यों माँ जी, आपका कोई घर नहीं है क्या? हाँ, मेरा घर भी था और मेरा एक बेटा भी था, लेकिन उसने मुझे घर से निकाल दिया और इस जंगल में लाकर छोड़ दिया।
आप चिंता मत करो माँ जी, आप मेरे साथ मेरे घर चलो, मैं आपकी सेवा करूंगा, मुझे अपना बेटा समझ लो। बूढ़ी औरत Shankar की बात सुनकर उसके घर चली जाती है। वहां शकुंतला और Shankar दोनों मिलकर बूढ़ी औरत का अच्छे से ख्याल रखते हैं, जिससे बूढ़ी औरत प्रसन्न हो जाती है और तुरंत एक देवी का रूप ले लेती है। Shankar, तुम और तुम्हारी बीवी शकुंतला बहुत ही अच्छे दिल के हो और तुम्हारा मन भी बहुत साफ है। मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। आज के समय कोई भी व्यक्ति किसी अनजान के लिए इतना नहीं करता जितना तुमने मेरे लिए किया। मैं अक्सर लोगों को अपनी परीक्षा में आजमाती हूँ और तुम दोनों मेरी परीक्षा में पास हो गए हो, इसीलिए मैं तुम्हें एक जादुई बम का छोटा सा घर दे रही हूँ। इसको तुम वहाँ रखना जहाँ तुम्हारी दुकान है। उसके बाद ये छोटा सा जादुई बम का घर एक विशाल जादुई बम में बदल जाएगा और फिर जैसा तुम चाहते हो वैसा ही होगा। देवी जादुई बम का घर Shankar को देकर वहां से गायब हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ Shankar उस जादुई बम के घर को अपनी दुकान के पास रख जाता है। देखते ही देखते वो छोटा सा जादुई बम का घर एक विशाल जादुई बम में बदल जाता है। उसके बाद जब Shankar जादुई बम के घर के अंदर जाता है तो उसके अंदर बहुत सुंदर सुंदर और अतरंगी बम पटाखे होते हैं, जिन्हें जलाने के बाद कोई नुकसान भी नहीं होता। फिर वो जादुई बम के घर को अपने बम पटाखों की दुकान बना लेता है, जिससे उसकी बहुत बिक्री होती है और धीरे-धीरे वो अमीर होने लगता है और वो अपनी बीवी शकुंतला के साथ खुशी-खुशी रहने लगता है और Manav का काम मंदा हो जाता है।